नमस्कार। प्रस्तुत है रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा रचित उपन्यास गोरा का दूसरा भाग। आगे बढ़ने के पहले जानते हैं कहानी अब तक। गौर मोहन यानी गोरा और विनय बहुत अच्छे मित्र हैं और हिंदू हितैषी सभा के सदस्य। गोरा इनका सभापति और विनय सेक्रेटरी। गौर मोहन देखने में बहुत ही गोरा, लंबा, चौड़ी काठी, भारी स्वर, चेहरे से अनावश्यक रूप से कठोर है। उसे सुंदर नहीं कहा जा सकता, परंतु उसे देखे बिना रहा भी नहीं जा सकता। उसका मित्र विनय साधारण बंगाली, भद्र, तेजस, स्वभावतः सुकुमार और प्रखर बुद्धि वाला आदमी है। कॉलेज के दिनों में विनय गोरा से अधिक प्रतिभावान था। गोरा की रुचि पढ़ने में कम और सामाजिक कार्यों में ज़्यादा है। समाज के कुछ खास गुटों से उसे जैसे चिढ़ सी है। उसका मानना है कि लोगों का एक गुट समाज के बंधन को तोड़कर हर बात में उल्टा चलने लगे और समाज के लोग अविचलित भाव से उनकी बातों पर विचार करते रहें। यह स्वाभाविक नहीं, न ही उचित है। इस बीच विनय के पड़ोस के अठहत्तर नंबर वाले मकान में उनके नए पड़ोसी रहने आते हैं। इस घर के मालिक परेश बाबू, उनकी लड़की सुचारिता और सुचारिता के भाई सतीश से विनय की जान पहचान होती है। सुचारिता का बेझिझक स्वभाव विनय को इस परिवार से मेलजोल बढ़ाने के लिए प्रेरित करता है, परंतु यह परिवार समाज के उसी गुटों में से आता है जिससे गोरा नफरत करता है। गोरा की प्रतिक्रिया देखकर खुलकर विनय यह बात उसे नहीं बता पाता है। गोरा को यह बात समझ में आ जाती है कि कोई तो बात है जो विनय को विषय से बहका रही है और कमज़ोर बना रही है। वह विनय से मनवाता है कि वो परेश बाबू के घर निमंत्रित है। विनय बोलता है कि निमंत्रित हूँ, पर गया थोड़े ही ना हूँ। गोरा उसे आगाह करता है कि जिस दिन वहाँ गए समझ लेना सदा के लिए चले गए। विनय और गोरा में थोड़ी सी अनबन यहीं से शुरू हो जाती है, लेकिन अभी तक यह अलगाव अप्रत्यक्ष है। दोनों में थोड़ी बहस होती है और उसी वक्त महिम, गोरा का सौतेला बड़ा भाई, वहां आ जाता है और बहस रुक जाती है। गोरा महिम के आगे ज़्यादा बातें नहीं करता। अब सुनते हैं आगे की कहानी। गोरा और विनय छत से उतरने की तैयारी कर रहे थे, तभी गोरा की माँ ऊपर आ गई। विनय ने उनके पैरों की धूल लेकर उन्हें प्रणाम किया। देखने में वो गोरा की माँ नहीं जान पड़ती। वह बहुत ही दुबली पतली और संयत है। बाल यदि कुछ कुछ पके भी हो तो बाहर से मालूम नहीं होता।
अचकन देखने पर यही जान पड़ता है कि उनकी उम्र चालीस से कम ही होगी। चेहरे की बनावट अत्यंत सुकुमार, नाक, होठ, ठोड़ी और ललाट की रेखाएं सब मानो बड़े यत्न से उकेरी हुई है। शरीर का प्रत्येक अंग नपा तुला। चेहरे पर हमेशा एक ममत्व और तेजस्वी बुद्धि का भाव झलकता रहता है। श्याम वर्ण रंग, जिसका गोरा के रंग से कोई मेल नहीं है। उनको देखते ही एक बात की ओर हर किसी का ध्यान चला जाता है कि वह साड़ी के साथ कमीज पहने रहती हैं। जिस समय की हम बातें कर रहे हैं, उन दिनों यद्यपि आधुनिक समाज में स्त्रियों में शमीज या ऊपर के वस्त्र पहनने का चलन शुरू हो गया था, तथापि शालीन गृहिणियां इसकी अवज्ञा करती रहती थीं। आनंदमयी के पति कृष्णदयाल बाबू कमिश्रिएट में काम करते थे। जवानी से ही आनंदमयी उनके साथ पश्चिम में रही थी। इसी कारण यह संस्कार उनके मन पर नहीं पड़ा था कि अच्छी तरह बदन ढकना या ऐसे कपड़े पहनना लज्जा या हंसी की बात है। बर्तन मांझ घिस कर, घर बार धो पोछ कर, रांधन बनाना, सिलाई कढ़ाई और हिसाब गिनती करके, कपड़े धोकर धूप दिखाकर, आस पड़ोस की खोज खबर लेकर भी उनका समय चुकता नहीं था। अस्वस्थ होने पर भी वह शरीर से किसी तरह ढिलाई नहीं बरतती। कहती हैं, बीमारी से तो मेरा कुछ बिगड़ेगा नहीं, लेकिन काम किए बिना कैसे चलेगा। गोरा की माँ बोली, गोरा की आवाज़ जब नीचे सुनाई पड़ती है तो मैं फौरन जान जाती हूँ कि ज़रूर बीनू आया होगा। पिछले कई दिनों से घर में बिल्कुल शांति थी। क्या हुआ था बेटा, तू इतने दिन आया क्यों नहीं? कुछ बीमार बीमार तो नहीं रहा? सकुचाते हुए विनय ने कहा, नहीं माँ, बीमार तो नहीं, लेकिन यह आंधी पानी। गोरा बोला, क्यों नहीं, इसके बाद बरसात जब खत्म हो जाएगी तब विनय बाबू कहेंगे कि कड़ी धूप पड़ रही है। देवता को दोष देने से वे कोई सफाई तो नहीं दे सकते। इनके मन का असली भेद तो अंतर्यामी ही जानते हैं। विनय बोला, क्या फिजूल बकते हो गोरा। आनंदमयी बोली, ठीक तो है बेटा, ऐसा नहीं कहा करते। मनुष्य का मन कभी ठीक रहता है कभी नहीं रहता, सब दिन एक जैसे थोड़े ही होते हैं। इनको लेकर उलझने से झंझट और खड़ा हो जाता है। चल वीनू, मेरे कमरे में चल, तेरे लिए कुछ परोस कर आई हूँ। सिर हिलाकर गोरा ने जोर से कहा, नहीं माँ, यह नहीं होने वाला, तुम्हारे कमरे में विनय को नहीं खाने दूंगा।
आनंदमयी, वाह रे, क्यों रे? तुझे तो मैंने कभी खाने को नहीं कहा। इधर तेरे पिता भी महाशुद्धाचारी हो गए हैं, खुद का बनाया छोड़कर कुछ नहीं खाते। मेरा बीनू अच्छा लड़का है, तेरी तरह कट्टर नहीं है, तो इसे जबरदस्ती बांध कर रखना चाहता है। गोरा, बिल्कुल ठीक, मैं इसे बांध कर ही रखूंगा। तुम जब तक उस नौकरानी लक्ष्मीनिया को भगा नहीं देती तब तक तुम्हारे कमरे में खाना नहीं हो सकेगा। आनंदमयी, अरे गोरा, ऐसी बात तुझे जबान पर नहीं लानी चाहिए। हमेशा से तू उसके हाथ का बना खाता रहा है, उसी ने बचपन में तुझे पाल पोस कर बड़ा किया है। अभी उस दिन तक उसके हाथ की बनाई चटनी के बिना तुझे खाना नहीं रुचता था। जब बचपन में तुझे माता निकली थी तब उसी लक्ष्मीनिया ने तेरी सेवा करके तुझे बचाया, वह मैं कभी भूल न सकूंगी। गोरा, उसे पेंशन दे दो, जमीन खरीद दो, घर बनवा दो, जो चाहे करो, किंतु उसे और नहीं रखा जा सकता माँ। आनंदमयी, गोरा, तू समझता है कि पैसा देकर ही सब ऋण चुकता हो जाते हैं। वह जमीन नहीं चाहती, घर नहीं चाहती, तुझे नहीं देखेगी तो मर जाएगी। गोरा, तुम्हारी जैसी मर्जी, रखना हो उसे रखो, पर बीनू तुम्हारे कमरे में नहीं खा सकेगा। जो नियम है वह मानना ही होगा, उसे इधर उधर किसी तरह नहीं हुआ जा सकता। माँ, तुम इतने बड़े आराध्यक वंश की हो, तुम जो आचार का पालन नहीं करती यह। आनंदमयी, रे पहले तेरी माँ आचार मानकर ही चलती थी, इसी के लिए कितने आंसू बहाने पड़े उसे। तब तो कहाँ था, रोज शिव की प्रतिष्ठा करके पूजा करने बैठती थी और तेरे पिता उठाकर सब फेंक देते थे। उन दिनों अपरिचित ब्राह्मण के भी हाथ का खाते मुझे घृणा होती थी। उन दिनों हर जगह रेल नहीं जाती थी, बैलगाड़ी में, डाक गाड़ी में, पालकी में, ऊंट की सवारी में कितने ही दिन मैं उपवास में काटी। क्या सहज ही तुम्हारे पिता मेरा आचार भंग कर सके? वह सब जगह मुझे साथ लेकर घूमते फिरते थे, इसलिए उनके साहब अफसर उनसे खुश थे और उनकी तनख्वाह भी बढ़ती गई। इसलिए उन्हें बहुत दिनों तक एक ही जगह पर रहने दिया जाता था, कोई बदली करना न चाहता था। अब तो बुढ़ापे में नौकरी से छुट्टी पाकर बहुत सा पैसा जमा करके सहसा बड़े आचारवान हो उठे हैं, किंतु वह मुझसे नहीं होगा। मेरी सात पीढ़ी के संस्कार एक एक करके उखाड़ कर फेंके गए हैं। अब क्या कह देने भर से ही फिर जम जाएंगे?
गोरा, अच्छा पिछली पीढ़ियों की बात छोड़ो, वे लोग आपत्ति करने आने वाले नहीं हैं, किंतु हम लोगों की खातिर तुम्हें कुछ बातें मानकर ही चलना होगा। शास्त्र की मर्यादा नहीं रखना तो न सही, स्नेह का मान तो रखना ही होगा। आनंदमयी, तू मुझे इतना क्या समझा रहा है? मेरे मन में क्या होता है वह मैं ही जानती हूँ। यदि मेरे कारण स्वामी और पुत्र को पग पग पर मुश्किल ही होने लगी है तो मुझे क्या सुख मिलेगा? किंतु तुझे गोद में लेते ही मैंने आचार को बहा दिया था, यह तू जानता है। छोटे बच्चे को छाती से लगाकर ही समझ में आ जाता है कि दुनिया में जात लेकर कोई नहीं जन्मता। जिस दिन यह बात मेरी समझ में आ गई, उसी दिन से मैंने निश्चित रूप से जान लिया कि किसी को छोटी जात का कहकर किसी से घृणा करूंगी तो ईश्वर तुझे भी मुझसे छीन लेंगे। तू मेरी गोद भरकर मेरे घर में प्रकाश किए रहे तो मैं दुनिया की किसी भी जाति के लोगों के हाथ का पानी पी लूंगी। विजय के मन में आज आनंदमयी की बात सुनकर हठात एक धुंधले संदेह का आभास हुआ। एक बार उसने आनंदमयी की ओर और एक बार गोरा के मुंह की ओर देखा, किंतु फिर तत्क्षण ही तर्क का भाव मन से निकाल दिया। गोरा ने कहा, माँ तुम्हारा यह तर्क मुझे ठीक से समझ में नहीं आया। जो लोग आचार विचार करते हैं और शास्त्र मानकर चलते हैं, उनके घर में भी तो बच्चे बने रहते हैं। तुम्हारे लिए ही ईश्वर अलग कानून बनाएंगे, ऐसी बात तुम्हारे मन में क्यों आई? आनंदमयी, जिसने तुम्हें मुझे दिया उसी ने ऐसी बुद्धि भी दी, इसका मैं क्या करूं? इसमें मेरा कोई बस नहीं है। किंतु पगले, तेरा पागलपन देखकर मैं हंसूं या रोऊं, कुछ समझ में नहीं आता। खैर, वह सब बात जाने दे। तो विनय मेरे कमरे में नहीं खाएगा? गोरा, उसे तो मौका मिलने की देर है, अभी दौड़ेगा। वह ब्राह्मण का लड़का है, दो टुकड़े मिठाई देकर यह बात उसे भुला देने से नहीं चलेगा। उसे बहुत त्याग करना होगा, प्रवृत्ति को भी दबाना होगा, तभी वह अपने जन्म के गौरव की रक्षा कर सकेगा। लेकिन माँ, तुम बुरा मत मानना, मैं तुम्हारे पांव पड़ता हूँ। आनंदमयी, बुरा क्यों मानूंगी? तू जो कह रहा है जानकर नहीं कह रहा, या मैं तुझे बताए देती हूँ। मेरे मन में यही क्लेश रह गया कि मैंने तुझे आदमी तो बनाया, किंतु खैर छोड़ इसे। तू जिसे धर्म कहता फिरता है मैं उसे न मान सकूंगी। तू मेरे कमरे में मेरे हाथ का न खाएगा न सही, किंतु तुझे दोनों बेला देखती रह सकूं, मेरी यही इच्छा है।
विनय बेटा, तुम ऐसे उदास न हो, तुम्हारा मन कोमल है। तुम सोच रहे होगे कि मुझे चोट पहुंची है, लेकिन ऐसा नहीं है बेटा। फिर किसी दिन न्योता देकर किसी अच्छे ब्राह्मण के हाथ से बनवाकर तुम्हें खिला दूंगी, उसमें कौन सी अड़चन है। मैं ढीठ हूँ, लक्ष्मीनिया के हाथ का पानी तो मैं अब भी पीऊंगी, या मैं सभी से कह देती हूँ। गोरा की माँ नीचे चली गई। कुछ देर विनय चुपचाप खड़ा रहा, फिर बोला, गोरा यह तो कुछ ज्यादती हो रही है। गोरा, किसकी ज्यादती? विनय, तुम्हारी। गोरा, रत्ती भर भी नहीं, जिसकी जो सीमा है उसे ठीक मानते हुए ही मैं चलना चाहता हूँ। छुआछात के मामले में सुई की नोक भर हटने से भी अंत में कुछ बाकी न रहेगा। विनय, किंतु माँ जो है? गोरा, माँ किसे कहते हैं यह मैं जानता हूँ, उसको मुझे बताने की जरूरत नहीं है। मेरी माएँ जैसी माएँ कितनी ही होंगी, किंतु आचार को न मानना शुरू करूं तो शायद एक दिन माँ को भी नहीं मानूंगा। देखो विनय, एक बात तुम्हें बताता हूँ, याद रखो, हृदय बड़ी उत्तम चीज है, किंतु सबसे उत्तम नहीं है। थोड़ी देर बाद विनय कुछ झिझकता हुआ बोला, देखो गोरा, आज माँ की बात सुनकर मेरे मन में एक हलचल सी मच गई है। मुझे लगता है माँ के मन में कोई ऐसी बात है जो वह हमें समझा नहीं पा रही है, इसी से वो कष्ट पा रही हैं। अधीर होकर गोरा ने कहा, अरे विनय, कल्पना को इतनी ढील मत दो, इससे केवल समय नष्ट होता है और हाथ कुछ नहीं आता। विनय, तुम दुनिया की किसी भी चीज की ओर कभी सीधी तरह देखते ही नहीं, तभी जो तुम्हें नजर नहीं पड़ता उसी को तुम कल्पना कहकर उड़ा देना चाहते हो। किंतु मैं तुमसे कहता हूं कि मैंने कई बार देखा है, मानो माँ किसी बात को लेकर सोच रही है, कभी किसी बात को ठीक तरह सुलझा नहीं पा रही हैं और इसीलिए उनके मन में एक घुटन है। गोरा, उनकी बात तुम्हें जरा ध्यान देकर सुननी चाहिए। गोरा, ध्यान देकर जितना सुना जा सकता है उतना तो सुनता ही हूँ, उससे अधिक सुनने की कोशिश करने में गलत सुनने की आशंका रहती है, इसलिए उसकी कोशिश नहीं करता। सिद्धांत के रूप में जैसे कोई बात मान्य होती है, मनुष्यों पर प्रयोग करते समय उसे सदा उसी निश्चित भाव से नहीं माना जा सकता। कम से कम विनय जैसे लोगों के लिए यह असंभव है।
विनय की चंचल वृत्ति बहुत प्रबल है, इसीलिए बहस के समय एक सिद्धांत का वह बड़ी प्रबलता से समर्थन करता है, किंतु व्यवहार के समय मनुष्य को सिद्धांत के ऊपर माने बिना नहीं रह सकता। यहाँ तक कि गोरा द्वारा प्रचारित जो भी सिद्धांत उसने स्वीकार किए हैं, उनमें से कितने स्वयं के सिद्धांत के कारण और कितने गोरा के प्रति अपने अनन्य स्नेह के दबाव से, यह कहना कठिन है। गोरा के घर से बाहर आ अपने घर लौटते समय बरसाती सांझ में वह कीचड़ से बचता हुआ धीरे धीरे चला जा रहा था। इस समय उसके मन में सिद्धांत और मनुष्य के बीच एक द्वंद्व छिड़ा हुआ था। आज के ज़माने में तरह तरह के प्रकट और अप्रकट आघातों से आत्मरक्षा करने के लिए समाज को खान पान और छुआछात के सभी मामलों में विशेष रूप से सतर्क रहना होगा। यह सिद्धांत विनय ने गोरा के मुंह से सुनकर सहज ही स्वीकार कर लिया है और इसे लेकर विरोधियों के साथ बहस भी की है। वह कहता रहा है कि किले को चारों ओर से घेरकर जब शत्रु आक्रमण कर रहा हो, तब किले के प्रत्येक गली द्वार झरोखे, प्रत्येक सुराग को बंद करके प्राणपण से उसकी रक्षा करने को उदारता की कमी नहीं कहा जा सकता। किंतु गोरा ने आज आनंदमयी के कमरे में उसके खाने का जो निषेध कर दिया, इसकी पीड़ा उसे भीतर ही भीतर सताने लगी। विनय के पिता नहीं थे, माँ भी बचपन में ही छोड़कर चली गई। गांव में चाचा हैं। बचपन से ही पढ़ाई के लिए विनय कलकत्ता के इस घर में अकेला रहता हुआ बड़ा हुआ है। गोरा के साथ मैत्री के कारण जब से विजय ने आनंदमयी को जाना है, उसी दिन से वह उन्हें माँ कहता आया है। कितनी बार उनके यहाँ जाकर उनसे छीना झपटी और उधम मचाते हुए खाया है। खाना परोसने में गोरा के साथ आनंदमयी पक्षपात करती हैं, यह उलाहना देकर कितनी बार उनसे झूठ मूठ अपनी ईर्ष्या प्रकट की है। दो चार दिन विनय के न आने से आनंदमयी कितनी बेचैन हो उठती है। विनय को पास में बिठाकर खिलाने की आस में कितनी बार उनकी सभा टूटने की प्रतीक्षा करती हुई बैठी रहती हैं, यह सब विनय जानता है। वही विनय आज सामाजिक निंदा के कारण आनंदमयी के कमरे में कुछ खा न सकेगा। इसे क्या आनंदमयी सह सकेंगी या विनय भी सह पाएगा? आगे से अच्छे ब्राह्मण के हाथ का ही मुझे खिलाएंगी, अपने हाथ का अब कभी नहीं खिलाएंगी। यह बात हंसकर ही माँ कह गई, किंतु यह बात तो भयंकर व्यथा की है। इसी बात को सोच विचार करता हुआ विनय किसी तरह घर पहुंचा। सूने कमरे में अंधेरा फैला था। चारों ओर कागज और किताबें अस्त व्यस्त बिखरी हुई थी। दिया सलाई से विनय ने तेल का दिया जलाया।
दीवट पर बैरे की कारीगरी के अनेक चिन्ह थे। जो सफ़ेद चादर से ढकी हुई लिखने की मेज थी, उस पर कई जगह स्याही और तेल के दाग थे। कमरे में आज जैसे उसके प्राण सहसा छटपटा उठे। किसी के संग और स्नेह की कमी उसकी छाती पर बोझ सा जान पड़ने लगा। देश का उद्धार, समाज की रक्षा इत्यादि कर्तव्यों को वह किसी भी तरह स्पष्ट और सत्य करके अपने सामने नहीं खड़ा कर सका। इनसे भी कहीं अधिक सत्य वह अनपहचाना पाखी है, जो एक दिन सावन की उज्जवल सुंदर सुबह में पिंजड़े के पास तक आकर पिंजड़ा छोड़कर चला गया है। किंतु उस पाखी की बात को विनय किसी भी तरह मन में जगह नहीं देगा, किसी तरह नहीं। इसलिए मन को ढांढस देने के लिए आनंदमयी के जिस कमरे से उसे गोरा ने लौटा दिया, उसी कमरे का चित्र वह मन पर आंकने लगा। साफ सुथरी पिच्चीकारी किया हुआ फर्श मानो झिलमिला रहा है। एक तरफ तख्त पर सफेद राजहंस के पंख सा कोमल स्वच्छ बिछौना बिछा है। उसके पास ही छोटी चौकी पर अरंडी के तेल की ढिबरी अब तक जला दी गई होगी। माँ निश्चय ही रंग बिरंगे धागे लिए ढिबरी के पास नीचे झुककर फूल काट रही होगी। नीचे फर्श पर बैठी लक्ष्मीनिया अपने अजीब उच्चारण वाली बांग्ला में बकवास करती जा रही होगी और माँ उसका अधिकांश अनसुना करती जा रही होंगी। जब भी उनके मन को कोई चोट पहुंचती है तो वह कढ़ाई लेकर बैठ जाती हैं। विनय अपने मन की आंखों को उनके उसी काम में लगे स्तब्ध चेहरे पर स्थिर करने लगा। मन ही मन वह बोला, इसी चेहरे की स्नेह दीप्त ने मेरे मन की सारी उलझन से मेरी रक्षा की है। यही चेहरा मेरी मातृभूमि की प्रतिमा हो जाए, मुझे कर्तव्य की प्रेरणा दे और कर्तव्य पथ पर दृढ़ रखे। उसने मन ही मन एक बार माँ कहकर उन्हें पुकारा और कहा, तुम्हारा अन्न मेरे लिए अमृत नहीं है, यह बात मैं किसी भी शास्त्र के प्रमाण से नहीं मानूंगा। सूने कमरे की दीवार पर घड़ी की टिक टिक गूंजने लगी। वहां बैठना विनय के लिए असहाय हो उठा। दीवट के पास दीवार पर एक छिपकली पतंगों की ओर लपक रही थी। कुछ देर विनय उसकी ओर देखते देखते उठ खड़ा हुआ और छाता उठाकर बाहर निकल पड़ा। वह क्या करने घर से निकला है उसके मन में यह स्पष्ट नहीं था। शायद आनंदमयी के पास ही लौट जाए, कुछ ऐसा ही उसका भाव था। किंतु न जाने कैसे उसके मन में आ गया कि आज रविवार है, आज ब्रह्म सभा में केशव बाबू का व्याख्यान सुना जाए। यह बात मन में आते ही दुविधा छोड़कर विनय तेजी से उधर चलने लगा। व्याख्यान सुनने का समय अभी अधिक नहीं बचा है, वह जानता था, फिर भी उसका निश्चय विचलित नहीं हुआ।
नियत स्थान पर पहुंचकर उसने देखा कि उपासक उठकर बाहर आ रहे हैं। छाता लगाए लगाए एक ओर हटकर वह कोने में खड़ा हो गया। ठीक उसी समय मंदिर से परेश बाबू शांत और प्रसन्न मुद्रा में बाहर निकले। उनके साथ उनके चार पांच परिजन भी थे। विनय ने उनमें से केवल एक के तरुण मुख को सड़क पर लगे गैस लैंप के प्रकाश में क्षण भर के लिए देखा। फिर गाड़ी के पहियों के शब्दों के साथ सारा दृश्य अंधकार के महासमुद्र में विलीन हो गया। शेष कहानी अगले भाग में। रविन्द्र नाथ टैगोर द्वारा रचित गोरा में मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगला भाग लेकर जल्द उपस्थित होंगे। धन्यवाद।